मुझा बार्ट सरकार की महत्वा कांची सोर उर्जा लेंप यूजना की बुदवार को जिलादिकारी सिवा कांदिवेदी ने जनपद में लांचींग की ग्रामिड छेत्रों की दिक्कतें दूर करने महिलाओं को रोजगार से जोडने वाली इस यूजना को जिलादिकारी ने ग्रामिडों के लिए उपयोगी वह खर्च भीहिन बताया का कि सौरी उर्जा लेंप योजना से एक तरफ ग्रामिड छेत्रों में रह रहे हैं बच्चों को पढ़ने लिखने में अब अधेरा बाधक नहीं बनेगा तो वहें दूसरी तरफ महिलाएं योजना से जोड़कर अपने घरों में आर्थिक उजाला भी पैदा कर सकेंगी सबसीडी प्रदान करेगी जिससे मात्र सौ रुपए में ही यह प्राप्त हो जाएगा सौरी उर्जा लेंप आठ घंटे तक चलेगा बारा सरकार द्वरा समू की महिलाओं को दिया जा रहा है रोज़कार देने के लिए इसके सिंबली समू की महिलाओं करेंगी और यह स्कूल के बच्चों को दिया जाएगा इसका कूल मूल 700 रुपए है जिसमें 600 रुपए 12 सरकार द्वारा सब्सडी के रूप में दिया जा रहा है 100 रुपए इसकी कास्ट आएगी एक बच्चे को एक ये दिया जाएगा और जो इसको डिस्टिब्यूशन में जो महलाया लगाई जाएगी प्रतिपीस डिस्टिब्यूट करने पर इंको 17 रुपए और जो इसके इसे मिलिंग का काम करेंगी उनको प्रतिपीस 12 रुपए दिया जाएगा इसका दो उद्देश है एक तो ग्रामी नंचल में खास करके जहां पर कई बार विजली की समस्या रहती है बच्चों को पढ़ने में से सुविधा रहेगी अगर विजली चली भी जाती है किसी कारण बस तो इस लेंब का उप्योग करके उपनी पढ़ाई कर सकते हैं करेलू काम में भी इसका उप्योग हो सकता है अगर विजली नहीं है जरूरत पढ़ गई एक आयप तो इसे आठ गंडे तक चलेगा और एक बार चार्ज हो जाने और एनारेलेम से जड़ो ही समुव महिलाओं के लिए भी भड़ाउप योगी है कि उनको घर पर बैठे-बैठाए काम में भी इसका उप्योग है आजमकर में एक बार फिर पुलिस की कारण प्रणाली पर सवाल या निश्तान लग गया है तीन दिन पूर्व सिधाई सनाच शेतर के चग भाई खांगाओं में एक गिरिप्रवेस करकम के दोरान एक युवक की तापड़तोड गोली मार कर कुछ लोगों ने सरयाम हत्या कर ली थी घटना में पुलिस की भूमका पर परजन लगातार सवाल ख़ले कर रहे हैं बुद्वार को दिन में करीब बारा बजे दोसों की संख्या में परजनों के साथ पहुंचे ग्रामिलों ने पुलिस अधिक्षक कर ले का घिराओ कर लिया आरोप है कि हत्या के दोरान एक PCS अधिकारी भी मौझूद था जो की जौनपूर में CDPO के पत्परतानाथ है फिलहाल मुख आरोपी CDPO के भाई वा गाउं के प्रधान को पुलिस ने पिस्टल के साथ गरपतार किया है लेकिन परिजनों ने CDPO समेत पांच अन आरोपियों की तत्काल गरफतारी की मांग की है विड़तों के अनुसार आरोपी प्रफावर साली है और मामले को दबाने में लगे है आपको बताते हैं कि चक भाई खांगाओं में दो दिसनबर की रात में 27 वर्षिया प्रापर्टे डिलर धनपाल यादो की गोली मार कर हत्या कर दी गई थी बिजबचाओं में साथी युवक को भी हात में गोली लगी थी मामले में CDPO जोनपूर राम जनम यादो उनके भाई प्रधान गोपाल यादो कोटेदार सुरेंद यादो समेथ 6 के खिलाप मुकदमा दर्ज किया गया आरोफाय की CDPO के प्रभाव में आरोपियों को पुलिस की गाड़ी से ततकाल हटा दिया गया और एक दिन पूरव प्रधान की ग्रफतारी पिश्टल संग दिखा दी गई खुले आम आरोपी के लोग गाउं में धमकी दे रहे हैं कि किसी भी आरोपी का कुछ नहीं होगा घटना से गाउं के लोग दर्शत में हैं इसके चलते ग्रामिर जिला मुख्याले पहुच गए धनपाल की शादी साल भर पूरव हुई थी उसे दो माह की पुत्री है उसकी पत्नी की हालत खराब है वह भी जिला मुख्याले न्याय की गुहार लगाने लोगों के साथ पहुची थी ग्रामिरों ने एस्पे सिटी से मिलकर पुलिस की कारपनाली को लेकर आकरोश जताया जल्दी से जल्दी उसका गिरवतारी करवाईए लेच आईए उसको सजा दिलवाईए भाई धनपाल यादो की वपाल और राम जनम ये लोग हत्या कर दिये हैं और भी संग्दीत लोग उसके साथ में थे प्रोलेंब कर दो ह juishes एक पीसिया सत्यकारी है जो की अभी भी खला गھों रहा है सारे सेट्रिंग पर आपना असमको कानून कि कानूनी मदद मिले मिले हमारे यहां कोई कानून की कोई विवस्ता नहीं हो रहे है कोई मदद नहीं है कोई पूछने नहीं आ रहा है पुलिस विवाग के उपर क्या विश्वास हमनों का है पुलिस विवाग के उपर विश्वास है लेकिन नहीं हमारा काम नहीं कर रहा है में आपको नियाद देंगे, रात को ठाने की खबर है, ति वहीं पर राम जनम्यादो जो पीसे दधिकारी है, वहाँ पर स्वेम गया था, बैठा था, चाय पानी करके आया, उसके साथ में तिन-चाल लोग और गये देखने के लिए को पाल यादों को, और आगे गाउं में औ अफ़ा फैला रहा है कि हम लोग जो चाहेंगे वो करेंगे और कोई कुछ नहीं कर सकता है पर साधन हमारे हाथ में पीजियास अलिकारी का है एस्पिसिटी ने लोगों को आरोपियों की तीन दिन के भीतर ग्रफतारी का भरोसा दिया पत्या हुई थी जिसमें छे लोगों को नामजद किया गया था एक तो में अव्युक्तियों की ग्रफतारी हो गई है सेस पांच लोगों ग्रफतारी सेस है जिसके बारे में लोगों का कहना था कि इनकी ग्रफतारी द्वतकाल की जाए इनके ग्रफतारी के लिए जो है टीमें लगाई गी हैं दविशे गई हुए हैं खल रात में भी आज भी गई हैं सेगर हम लोग ग्रफतार करके इनमें सभी को जीर बेजें मंडला एक जगतराज ने मंडल के तीनों जिन्पदों में प्रथार मंतरी आवास यूजना ग्रामेड के अंदरगत लाभार्तियों को तितिकिस्त कम निर्गत करने तथा बड़ी संख्या में लाभार्तियों की सुर्कृती लंबित पाए जाने पर अस्वंतोस प्रक्थ करती तीनों जिन्पत के मुख विकास अधिकारियों को बेक्रिकत ध्यान दे कर अपएक्षित प्रकति दाने का निर्देश दिया है। योजना की बेवसाइट पर अपलोट प्रकति के आधार पर की गई समिच्छा में पाया गया कि सुमवार तक जन्पत आजमगण में 28,906 बलिया में 20,262 लाभार्थियों के आवासों की सुर्गिती की गई है। बिक्टन और गठन के दौर के बाद प्रकति समाजवादी पायटी सडक के जरिया अपसदन की ओर कदम बढ़ा रही है। जिहां पार्टी के पदादिकारियों कारकरताओं का पहला बड़ा प्रदर्शन 9 दिसंबर को राजधानी लखनव में होने जा रहा है। जना क्रोस रैली के माध्यम से। बैठक को संबोधित करते हुए प्रस्पा के मंडल प्रभारी रामदर्शन यादों ने कारकरताओं में जोज भरते हुए रैली की सफलता के लिए जी जान लगा देने की उनसे बात कही। उनने कहा कि रैली की अगवाई जनपत को करनी है यहां से प्रत्निधित भारी से भारी संख्या में होना ही चाहिए। एविसी चैनल से बाच्चीत के दोरान उनने बताया कि रैली एतिहासिक होगी। रैली में जनपत से 50 बस से 200 कारूं का काफिला पहुचेगा ही इसके अलामा बड़ी संख्या में कार करता ट्रेन वबस से भी लखनों पहुचेंगे। यह जो रैली हमारी लखनों में हो रहे जाना क्रोस रैली उसी के संबन में आज हमारी प्रदस्तिल समाजवादी पार्टी की तैयारी बैठकते कि कितनी बड़ी संख्या में आजंबर के लोग वहां पर पुचेंगे। तो जो सुचनाएं आई हैं पुरे जनपर से हमारे चेत्री अचाये थे, हमारे मेता लोग आये थे, प्रभारी लोग आये थे, उन लोग ने बताया कि करीज पत्रासों से जादा बस से हो जाएंगी और दो सब कारे हो जाएंगे। दूसरा अमारा यह है कि संविधान की रच्छा के लिए लोग तंतर बचाने के लिए संविधान की रच्छा करने के लिए हम सब लोग इस जनात्रों से में पुचेंगे। कि सानों को लाभिकारी को मिल है किसानों को आज तक मर्लब घंना का राजम गल्ती यह तहीं चीन यह मिल है कि इस तरह से यह सब मांगों को लेकर झेंदियान के लिए नहीं जा रहे हैं। ये तो लगातार चल ला है और इसी तरह से हम चाहते हैं कि जो आरच्छन है, आरच्छन की जन्गर्णा कराई जाया और उसके इसाब से पिछड़ी जाती हो आरच्छन में सामिल जिया था अब कानून ब्योस्ता आजमगर का आप देखी रहे हैं, आये दिन हत्याब रतका बुरहा है, रानी की सराई की घटना उठा की देख रहे हैं, प्रसासन कहता की इस तरह की कोई घटना नहीं हुई है, दूसरी तरफ हत्याएं, आये दिन हत्याएं हो रहे हैं, आप इसको भी यहां पर बिना पैसा दिये कोई काम होता नहीं है। हमारे साथ वहां पर सभी हमारे सहयोबी कल भी हैं जिसमें पहुजर मुक्त पार्टी भी हमारे साथ पूज़ा है। गंभेरपूर ताना च्षेतर के जित्तु गंज फरिहा मार्क पर अबू सहयदपूर के पास खड़े आटो में एक यवक का श्व मिलने से च्षेतर में संसनी मच गई। बुदवार सुबा खेत में काम करने गई लोगों ने आटो में श्व देखा तो इसकी सूचना ग्राम परधान को दी। इसके बाद प्रधान ने जनकारी पूलिस को दी। श्व मिलने की सूचना मिलते ही। पूलिस अधिक छक रवी संकर छवी। सुबह ग्यारा बजे आटो लेकर निकला था। जब वह रात आट बिर तक घर नहीं पहुंचा तो घर वालों को चिंता सताने लगी। पर जनोंने रात भर उसे ढूना लेकिन जानकारी नहीं मिल सकी। सुबह उसके मौत की खबर मिली। मिलतक की शादी इसी साल जून महिले में हुई थी पर जनोंने हात्या की आशंका जताई है। इस घटना में मुकदमा दर्जकर पुलिस 96 में जूटी है। यह थाना गंभीर पूल शेतर में अब उचाहिद गाउं में एक टेंपो में एक 25 वर्ष की वक्की डेट बाडी मिली थी। तो उसको डेट बाडी की पैचान हो गई है। वो टेंपो चालक है। उची गोदाम रानी की सलाइश खित कर रहने वाला है। जनपत के रानी की सराय थाना च्षेतर में 16 नुवंबर को कोचिंग से घर लोट रही दली छात्रा को सकार्पियों में अगवा कर चलती गाडी में गैंग रेव के बाद पुलिस द्वरा किये गए खुलासे पर सवाल उठाती हुए। समाजबादी पार्टी ने जिला मुख हैले के समाजबादी पार्टी करले से मंगलवार शाम को न्याई की मांग को लेकर शहर में कैंडल जुलूस निकाला। यह जुलूस शहर के मुख्चौक तक्या कोट होते हुए रैदोपूर गांधी जी की प्रतिमा पर पहुंचा। इस दोरान पिडिता और उसके परजन पार्टी करले पर मौजूद रहे। कैंडल मर्ज के दोरान सपाईयों ने केंडर वर्रा सरकार के साथ ही पुलिस के खिलाब भी जमकर नारिबाजी किया। इस दोरान सपाईयों अध्यक्ष हावलदार यादों ने शासन प्रशासन को आड़े हात लिया। कहा कि सही दोस्यों पर कारवाई अगर नहीं की जाएगी तो 10 दिसम्बर को ठाने पर घहराव किया जाएगा, धरना दिया जाएगा। इसी सिसले में 8 दिसम्बर को राष्टी अधर्श के निर्देश पर घटना की जानकाली लेने के लिए सापा के राष्टी महासुचीव पुर्मंत्री इंद्रजीत सरोज आएगे।